स्पेशल डाइट मतलब विशेष आहार kidney stone के लिए। ये विशेष आहार में क्या नहीं खाना है और इसको अवॉइड मैं बोल सकता हूँ, अवॉइड कीजिए, ऐसा नहीं हंड्रेड परसेंट स्ट्रिक्ट करने के लिए कोई ज़रूरी नहीं। शरीर सूजन रहे तो एक लीटर का ज़्यादा पानी नहीं लेना है, पाँच ग्राम का ज़्यादा नमक नहीं खाना है, सारे तेल और फैट्स मतलब मक्खन, घी और कड़वा तेल, इसको कम करना है, सिर्फ तड़का के लिए उपयोग करना है। दूध और दूध का जो भी पदार्थ है उसको नहीं लेना है, लेकिन दही बहुत महत्वपूर्ण है, वो भी बिना क्रीम उसको दही ले लीजिए। और दूसरा, जो बेकिंग प्रोडक्ट्स जो पर्टिकुलरली होता है ब्रेड, कुकीज़, बिस्किट्स, केक वगैरह, उसको अवॉइड करना है। और चावल और रोटी को 40-50 प्रतिशत का ज़्यादा नहीं खाना है। मटन हो, बीफ हो, पोर्क को इसको अवॉइड करना है। और अल्कोहल और दूसरा जो भी दारू और कोल्ड ड्रिंक्स, इसको भी थोड़ा अवॉइड करना है। और क्या खाना लेना है, ये विशेष आहार या स्पेशल डाइट में बोलता हूँ। एक है प्रीबायोटिक्स लेना है। पहले प्रीबायोटिक्स का अर्थ क्या है? ये जो है हमारा पेट का अंदर जो उपयुक्त जीवाणु है उस जीवाणु का आहार है या खुराक है, वो आपके किचन में ही है। वो लहसुन दो से तीन कली या चार कली और अदरक आधा सेंटीमीटर स्लाइस करके और मेथी का दाना पानी में भिंगा करके या उसका अंकुरित करके सुबह हमारा जो सप्लीमेंट हो या दवा हो लेने का बाद में काले पेट में इसको खा लेना। और उसका बाद में केला का तने का रस मिले तो दो बार लेना है, कभी भी हो। और स्पेशली kidney stone और गॉल ब्लैडर स्टोन के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और उसके बाद में दो बार कच्चा सब्जी का रस लेना है। वो कच्चा का सब्जी का रस में वेरी स्पष्ट में बोलता हूँ, बी थ्री मतलब बीटरूट, बॉटल गॉर्ड मतलब कद्दू, बीटल वाइन मतलब पान का पत्ता, मतलब कद्दू, बीटरूट, पान का पत्ता दो या तीन, रिमेनिंग इक्वल क्वांटिटी। और सी फोर कैरेट मतलब गाजर, बंदा गोभी और खीरा और धनिया का पत्ता और किसी एक फल, ये सारे जूसर में या मिक्सी में डाल करके उसको 200 ml एक ग्लास जूस बनाने के लिए 150 ग्राम का सब्जी की ज़रूरत पड़ता है। इसको दो बार पीना है, दोपहर में खाने का पहले एक बार, रात में खाने का पहले एक बार। ये जो है ब्लड थिनर के रूप में काम करता है और कोलेस्ट्रॉल का टैबलेट का काम करता है और शरीर को ऐसा मतलब पोषकांश देता है, इमेजिन नहीं कर सकता है। उसको आप लोगों को याद रखना है दो बार। और दूसरा अलसी मट्टा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये अलसी मट्टा दो बार लेना है। एक सुबह ब्रेकफास्ट का समय पर फर्स्ट कोर्स लेना है, शाम को एक बार लेना है जब नाश्ता का समय पर। कैंसर पेशेंट रहे तो तीन बार लेना है, दोपहर, सुबह और शाम को। और कोई भी बीमारी नहीं है वो एक बार लेना है सुबह नाश्ते का समय पर। इसका महत्व क्या है? एक ग्लास अलसी मट्टा पंद्रह हज़ार रुपये का दाम बोल सकता है, दो रुपये भी नहीं लगेगा बनाने के लिए। क्यों? एक सौ किलो मूंगफली में कितना लिग्नेंस है, कितना ओमेगा थ्री ओमेगा सिक्स है फैटी एसिड्स, उतना ये एक ग्लास में है। ये डॉक्टर जोहाना बडविक थियरी का रिसर्च प्रोडक्ट है। ये प्रकृति दिया गया है। ये कीमो जैसा काम करता है कैंसर पेशेंट्स को। वो तीन बार लेना है, सुबह, दोपहर और शाम को। और अन्य लोगों को दो बार लेना है, हेल्थी पर्सन ऑलरेडी बोलो एक बार लेना है। इसमें लिग्नेंस रहता है, ये पूरा बॉडी को डिटॉक्स करता है। ओमेगा थ्री ओमेगा सिक्स रहता है, ये सेल का cellular metabolic activity, cellular respiratory system को रेगुलेट करता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। बनाना का तरीका इंपॉर्टेंट है। इसको बिहार में तीसी बोलता है, अन्य जगह में अलसी बोलता है, इंग्लिश में फ्लैक्स सीड्स बोलता है। सीड्स को फ्राई नहीं करना और पाउडर बना करके नहीं रखना, फ्रेशली बनाना। एक चम्मच बीज लेना है, उसको छोटा ग्राइंडर में डालना या काफ़ी ग्राइंडर में डालना, उसमें एक चम्मच तेल मिले तो अलसी तेल उसको डालना और उसी में एक कटोरी दही डालना 100 से 150 ml, उसको मिक्स करना। पहले बीज को पाउडर करना, बीज में भी ये दोनों डालना, मिक्स करना और तेल का नज़र नहीं आना है। ऐसा ब्लेंड करने के बाद में, चर्न करने के बाद में उसी में पानी डाल करके अगेन मिक्स करें तो पेस्ट होता है। और थोड़ा पानी करके चर्न करें तो उसको आप कैसा चाहिए ऐसा बना करके मट्टा बना करके पीना है। और ये पिए तो कभी भी कैंसर नहीं आएगी, ब्रेन स्ट्रोक नहीं होगी और कभी भी आप जो है हार्ट अटैक नहीं होगी। इतना इम्पॉर्टेंट है।